नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Shiksha Academy में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं सामान्य विज्ञान का भाग दूसरा। दोस्तों, इससे पहले भाग एक मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां पर जाकर उस पार्ट को भी देख सकते हैं, जिसमें आपको एक से लेके पच्चीस तक प्रश्न दिए हैं और 25 से आगे आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, लाइसोसोम की खोज किसने की थी? लाइसोसोम की खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, सी डी दुबे ने की थी लाइसोसोम की खोज। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी यह प्राकृतिक चयन का सिद्धांत डार्विन द्वारा दिया गया था। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यह लाइकेन की खोज तुलास ने की थी। तुलास ने एक नामक एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने लाइकेन की खोज की थी। इसके बाद अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला है, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? दोस्तों, वह वैज्ञानिक का नाम है ल्यूवेन हॉक। ल्यूवेन हॉक वैज्ञानिकों ने वैज्ञानिक ने जीवाणु का पता लगाया था सर्वप्रथम। इसके बाद नेक्स्ट है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो वैज्ञानिक का नाम है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। क्या अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। इसके बाद नेक्स्ट है, कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो वैज्ञानिक का नाम है रॉबर्ट हुक द्वारा किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? इंसुलिन की इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, यानी कि बैटिंग एवं बेस्ट नामक वैज्ञानिकों द्वारा की गई थी इंसुलिन की खोज। इसके बाद नेक्स्ट है, गामा किरणों की खोज किसने की थी? गामा किरणों की खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, यानी कि गामा किरणों की खोज पॉल ब्लाड द्वारा खोजी गई थी। इसके बाद नेक्स्ट है, रेबीज के टीके की खोज किस किसने की थी? रेबीज के टीके की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो इस वैज्ञानिक का नाम है ऑप्शन बी यानी लुइस पाश्चर द्वारा रेबीज के टीके की खोज की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट है, नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो वैज्ञानिक का नाम है चार्ल्स डार्विन द्वारा यह प्रतिपादित किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट है, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी या ऑक्सीजन की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो उस वैज्ञानिक का नाम है जिन्होंने ऑक्सीजन की खोज की थी वह सीले और प्रीस्टले द्वारा की गई थी ऑक्सीजन की खोज। इसके बाद नेक्स्ट है, गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? तो वैज्ञानिक का नाम है न्यूटन, यानी न्यूटन द्वारा ही गुरुत्वाकर्षण के नियम दिए गए थे। इसके बाद नेक्स्ट, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर स्थित है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर है? यह दोस्तों तिरुवनंतपुरम में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट है, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? दोस्तों इसे कहते हैं माइकोलॉजी कहा जाता है या माइकोलॉजी शाखा में कवकों का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है या फिर सिक्कों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? तो इस शाखा का नाम है न्यूमिस्मेटिक। न्यूमिस्मेटिक शाखा में सिक्कों का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है, सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? कौन सा? सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह हैदराबाद में स्थित है। इसके बाद next, centre for DNA fingerprint and diagnostic कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह कहाँ पर है? है भी हैदराबाद में ही स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट है, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? तो इस वैज्ञानिक का नाम है ऑप्शन डी यानी लीनियस को आधुनिक वर्गीकरण का पिता कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है, कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है या फिर आप कोशिका का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? तो इस शाखा का नाम है साइकोलॉजी, यानी साइकोलॉजी शाखा में कोशिका का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ऑप्शन है ए यानी साइडेन और श्वान द्वारा कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट है, शैवालों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है या शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इस ऑप्शन ए यानी फाइकोलॉजी शाखा में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह पुणे के अंदर स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट, मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? दोस्तों यह है दिल्ली के अंदर स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट, अंगूर का उत्पादन किससे संबंधित है? अंगूर का उत्पादन किससे संबंधित है? तो दोस्तों अंगूर के उत्पादन यह पिटीकल्चर से संबंधित है। किससे? पिटीकल्चर से संबंधित है अंगूर का उत्पादन। इसके बाद नेक्स्ट है, नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट कहा जाता है। नेत्र रोग का चिकित्सक को क्या कहा जाता है? ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट। इसके साथ ही दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।